हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel genius study 22 में पे। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक इम्पोर्टेंट टॉपिक Class 8 का है ये standardform और usualform। काफी इंपॉर्टेंट है ये, बच्चों काफी कंफ्यूज रहते हैं इसमें और जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम होते हैं उसमें भी इसमें से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। हमें standardform और usualform को समझना है, ठीक है। जैसे हमें कोई भी नंबर दिया हुआ होगा कि zero point zero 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 eight five, हमें इसको standardform में आंसर देना, तो इसको हम standardform में कैसे लिख सकते हैं। देखिए, हमें जो भी यहाँ पर नंबर गिवन होता है, हमें एक नंबर के बाद डेसिमल लगाना होता है ऑलवेज। तो हमारा इस क्वेश्चन में यहाँ पर डेसिमल लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हमें डेसिमल लगाना पड़ेगा तो हमारे यहाँ पर जितने नंबर बच जाएंगे, यहाँ कितने नंबर बचेंगे हमारे, one two three four five six. तो यहाँ डेसिमल लगेगा ना हमारा, तो एट पॉइंट फाइव, तो डेसिमल लगाएंगे तो इसका मतलब उतने से ही इसको डिवाइड किया जा रहा है, तो one two three four five six, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए हम क्या लिख सकते हैं इसको, एट पॉइंट फाइव, ये power कितनी है नीचे, टेन की power सिक्स, ठीक है। तो क्या लिख, एट पॉइंट फाइव, जब ये मल्टीप्लाई में जाएगा तो इसकी power क्या हो जाएगी, नेगेटिव में हो जाएगी, ठीक है। तो ये इस क्वेश्चन की standardform है, समझ आ गया। चलो एक दो क्वेश्चन और लेते हैं। जैसे कि हमसे पूछा जाए, क्वेश्चन है हमारे पास कि zero point zero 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 nine four two. अभी हमने आपको बोला कि यहाँ पर जो नंबर होता है उसकी एक डिजिट, एक नंबर के बाद यहाँ पर डेसिमल हमें लगाना ही लगाना होता है, तो यहाँ पर डेसिमल आएगा, ठीक है, मीन्स नाइन पॉइंट फोर टू। तो इस तरफ के हमें नंबर काउंट करने हैं, कितने रह गए, one two three four five, तो नीचे जाएंगे ना डेसिमल तो तभी अप्लाई होता है, तो one two three four five, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर तो नाइन पॉइंट फोर टू, तो नीचे क्या है टेन की power फाइव, तो टेन की power फाइव जब इसको ऊपर लेकर जाएंगे तो नाइन पॉइंट फोर टू, तो टेन की power कितना हो जाएगा, माइनस में फाइव, ठीक है। चलो अभी हम देखते हैं usualform। Usualform कैसे होती है, देखो आपको ये फॉर्म दे मिलेगी, आपको इस फॉर्म में कन्वर्ट करना है। ये usualform है, ये हमारी standardform होती है, ठीक है। जैसे कि हमें क्वेश्चन किस टाइप से देगा कि three point zero two multiply ten की power माइनस सिक्स गिवन है हमें, इसको हमें usualform में देना है, हमें standardform में गिवन है, ठीक है। तो अभी आपको क्या करना है, सबसे पहले इसका हम डेसिमल हटाएंगे, तो यहाँ पर दो प्लेसेस के बाद डेसिमल है, तो कितना हो जाएगा टेन की power टू। जब ये टेन की power माइनस सिक्स है, इसको जब मल्टीप्लाई से डिवाइड में लेकर आएंगे तो ये power पॉजिटिव हो जाएगी, ठीक है। टेन की power सिक्स से क्या हो जाएगी, टेन की power प्लस का सिक्स, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा थ्री जीरो टू अपॉन में यहाँ पर कितना होगा टेन की power टू और टेन की power सिक्स, बेस सेम है तो power हो यहाँ पर हम ऐड कर देंगे, ठीक है, power ऐड हो गई। अब देखिए यहाँ पर टेन की power एट मीन्स यहाँ पर एट नंबर से पहले डेसिमल लगाने हमें, वन टू थ्री, थ्री हमारे पास ऑलरेडी है, तो four five six seven eight, तो यहाँ पर हमारा डेसिमल लगेगा, ठीक है। तो ये standardform है और ये usualform हमने इसकी निकाल दी। एक और एग्जाम्पल लेकर आपको अच्छे से क्लियर होगा। देखिए हमें क्वेश्चन गिवन है one point zero zero one multiply है हमारा टेन की power, यहाँ हमने नाइन दे दिया, ठीक है। तो one point zero zero one जब इसका डेसिमल हटेगा तो नीचे क्या होगा, टेन की power थ्री मल्टीप्लाई में टेन की power क्या है नाइन। अगर यहाँ पर नेगेटिव होता तो power को नीचे ले लेते, ठीक है, जैसे कि हमने इस क्वेश्चन में किया था, लेकिन यहाँ ऑलरेडी पॉजिटिव है। तो अब देखिए वन जीरो जीरो वन, यहाँ क्या है टेन की power नाइन, यहाँ क्या है टेन की power थ्री। जब बेस सेम होता है तो ये power ऊपर जाएगी, तो नाइन माइनस थ्री, जब को पता है ना जैसे x की power a upon में x की power b है, तो हम इसको लिख सकते हैं x की power a minus b, power minus हो जाएगी तो यहाँ क्या हो जाएगा टेन की power nine minus three, ten की power सिक्स, ठीक है। तो इसका आगे कैसे होएगा one zero zero one, ten की power सिक्स है ना, ठीक है, तो यहाँ पर टेन की power सिक्स अगर लिखें तो टेन की power सिक्स यही होगा ना, तो अब इसकी मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। तो वन थाउजेंड वन के इसके साथ मल्टीप्लाई करने पर हमारा आंसर कितना आएगा, one two three four five six. तो ये इस क्वेश्चन का आंसर रहेगा। हमें क्या गिवन था, standardform गिवन थी, हमने इसको usualform में निकाल दिया। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thanks for watching.